नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ITI technical Guruji में और मेरा नाम है कमल जोशी। आज हम बात करेंगे स्लिप रिंग INDUCTION MOTOR के बारे में और आप लोगों के लिए एक सूचना है, आईटीआई के एडमिशन्स अभी भी ओपन हैं, तो आप पहले आओ पहले पाओ के आधार पर एडमिशन ले सकते हैं। तो स्क्वायरल केज मोटर की अपेक्षा अधिक स्टार्टिंग टॉर्क प्राप्त करने के लिए वाउंड रोटर प्रयोग किया जाता है। आपको सामने दिख रहा है चित्र में, हम इसकी मेंटेनेंस कर रहे हैं अपने आईटीआई कॉलेज में। तो वाउंड रोटर वाली मोटर की जो रोटर वाइंडिंग में क्या होता है, थ्री फेज बाह्य प्रतिरोध के द्वारा अभी आप लोगों को दिखाया जाएगा पैनल्स पे, तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगा करके स्लिप रिंग तथा ब्रशेस प्रयोग करके आप लोगों को क्या, आप लोग क्या कर सकते हैं, इस मोटर को स्लिप रिंग INDUCTION MOTOR इसीलिए इसको कह सकते हैं। तो इसीलिए इसका नाम रखा गया है कि बाह्य प्रतिरोध लगा करके, स्लिप रिंग लगा करके और कार्बन ब्रश लगा करके। आपको दिख रहा है पीछे, अब ये दिख रहे हैं कार्बन ब्रश और स्लिप रिंग इसके रोटर पे लगे हैं। वाउंड रोटर की संरचना क्या है, इसमें लेमिनेटेड लौह कोर पर थ्री फेज वाइंडिंग लगभग उसी प्रकार स्थापित की जाती है जैसे रोटर की शाफ्ट पर तीन स्लिप रिंग लगाई जाती हैं। और जो तीन फेज आप लोगों को पैनल से दिख रहा है, कॉन्टेक्टर लगा करके एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगाई है वायर वाउंड, तो इसमें हम क्या करते हैं, इसको तीन फेज वाइंडिंग संयोजित करते हैं और तीनों वाइंडिंग स्टार में संयोजित होती हैं और तीनों स्लिप रिंग का संबंध एक कार्बन ब्रश से होता है और कार्बन ब्रश तीन फेज बाह्य प्रतिरोध से संयोजित होता है। अब इसकी कार्यप्रणाली के बारे में बात करेंगे। जब मोटर को तीन फेज सप्लाई से संयोजित किया जाता है तो उसके रोटर में स्क्वायरल केज मोटर की भांति घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र पैदा होता है और वह चुंबकीय क्षेत्र क्या करता है, रोटर वाइंडिंग में विद्युत वाहक बल प्रेरित करता है और rotor winding slip ring brushes तथा बाह्य प्रतिरोध से बने परिपथ में रोटर करंट प्रवाहित होने के कारण, बाह्य प्रतिरोध के कारण रोटर करंट का मान निम्न रहता है, तो परंतु स्टार्टिंग टॉर्क का मान क्या हो जाता है, उच्च हो जाता है। जैसे जैसे मोटर अपनी क्या करती है, स्पीड प्राप्त करती है, तो वैसे वैसे हम क्या करते हैं, जो बाह्य प्रतिरोध होता है उसके मान को घटाते चलते हैं और मोटर अपनी पूर्ण गति प्राप्त कर लेने पर सभी प्र-, बाह्य प्रतिरोधों को हम क्या कर देते हैं, सर्किट से अलग कर देते हैं। इस स्थिति में रोटर वाइंडिंग मोटर के रनिंग टॉर्क को बनाए रखती है। और इसका प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, इसका प्रयोग स्लिप रिंग INDUCTION MOTOR का उपयोग कंप्रेसर आदि में किया जाता है और क्रेन में किया जाता है, कन्वेयर में किया जाता है, हॉइस्ट में, स्टील मिल में और प्रिंटिंग प्रेस में किया जाता है। आपको पैनल्स दिख रहा है सामने और इसकी हम मेंटेनेंस कर रहे हैं। इसके क्या हो गया था कि रोटर जो हमारा स्लिप रिंग लगी थी उससे हमारे थ्री फेज स्लिप रिंग से इसके कनेक्शन अलग हो चुके थे। ये वायर वाउंड रेजिस्टेंस है, तीनों फेज के रोटर की जो वाइंडिंग है उसकी सीरीज में हमने लगाई हुई है। अब थोड़ा सा बात करेंगे स्क्वायरल केज मोटर में क्या होता है, इसमें रोटर में चालक स्थापित किए जाते हैं, परंतु स्लिप रिंग में क्या की जाती हैं, वाइंडिंग स्थापित की जाती हैं। और स्क्वायरल केज मोटर में क्या होता है, जो इसका आप लोगों को सामने दिख रहा है ये स्लिप रिंग्स है हमारी, आप लोगों को स्लिप रिंग दिख रही है। तो तीनों स्लिप रिंग के कनेक्शन दोबारा करके इसमें वार्निश डाल करके और इंसुलेशन इसका सही करके इस मोटर को दोबारा चलाया गया। धन्यवाद, बने रहें चैनल के साथ। आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। अगली मोटर स्टार्टर से संबंधित आएगी, तो बने रहें हमारे।